नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का NameologyByneha चैनल में। आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं MARCH महीने में जन्मे जातकों के बारे में, जिसकी रिक्वेस्ट समीर वर्मा और शिल्पी जी ने की है। लेकिन उससे पहले यदि आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से कर लीजिए, और अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। साथ ही बेल आइकन पे क्लिक कीजिए ताकि आपको चैनल पर आने वाली नई वीडियोस की जानकारी भी मिलती रहे। दोस्तों, इस वीडियो में आपको MARCH महीने में जन्मे लोगों के स्वभाव के बारे में सारी जानकारी दी जाएगी, तो चलिए फिर शुरू करते हैं। इंसान का जन्म किस महीने में हुआ है, इसके आधार पर किसी भी व्यक्ति की क्वालिटी और पर्सनैलिटी का अंदाज़ा लगाया जा सकता है। साल का तीसरा महीना यानी MARCH शुरू हो चुका है और इस महीने पैदा हुए लोगों में भी कई खास तरह की क्वालिटी होती हैं। हर इंसान के अच्छे और बुरे गुणों का पता लगाने के लिए शास्त्रों के अलावा ज्योतिष में माह से भी कुछ विशेष गुणों के बारे में पता लगाया जा सकता है। हर माह बदलने वाली ग्रहों की चाल से जातक के गुणों का आकलन किया जाता है। आज हम आपको MARCH महीने में जन्म लेने वाले लोगों के बारे में बताते हैं। MARCH में पैदा हुए लोग काफ़ी सजग होते हैं। ये लोग दिमाग के इतने तेज होते हैं कि इन्हें धोखे में रखना हर किसी के बस की बात नहीं है। षड्यंत्र के जाल को तोड़ने में भी ये काफ़ी माहिर होते हैं। एक बार इनका भरोसा टूट जाए तो उसे वापस जीतना बड़ा मुश्किल होता है। ऐसा कहा जाता है कि MARCH में पैदा होने वालों का दिमाग सोते हुए भी काफ़ी एक्टिव रहता है। इन्हें पुरानी बातें भी लंबे समय तक याद रहती हैं। ये उस वक्त तक किसी सवाल में उलझे रहते हैं जब तक उसके जवाब से संतुष्ट ना हो जाएं। MARCH महीने में जन्मे लोग विश्वसनीय, उदार और प्रेमी होते हैं। ये देखने में सुंदर हो या ना हो, लेकिन लोगों के बीच काफ़ी पसंद किए जाते हैं। इस माह में जन्मे लोग काफ़ी मिलनसार प्रवृत्ति के होते हैं और मित्रों के साथ अक्सर यात्राओं पर जाते रहते हैं। इनका यही घुमक्कड़ी शौक इनको प्रकृति और एडवेंचर के काफ़ी करीब ले जाता है। ये हर काम को बेहतर और अनूठी तरह से करना पसंद करते हैं और इसी गुण के कारण इनको हर क्षेत्र में सफलता जल्दी मिल जाती है। इनके अंदर इंट्यूशन पावर बहुत ज़्यादा होती है और आने वाले नुकसान और समस्याओं के बारे में शीघ्र ही निर्णय लेते हैं और उनसे बच निकलते हैं। ये दिखने में जितने भी साधारण हों, लेकिन इनके विचार काफ़ी गहरे होते हैं। MARCH महीने में जन्मे लोगों की लव लाइफ बहुत रोमांटिक होती है। यह जल्दी किसी को पसंद नहीं करते, लेकिन जब किसी के प्रति पूरी तरह समर्पित होते हैं तो जीवन भर उनकी समस्याओं और परेशानियों को अपना समझकर ख़त्म करने का प्रयास करते हैं और अपने पार्टनर के चेहरे पर हमेशा स्माइल लाने की कोशिश करते हैं। लव के मामले में काफ़ी लकी और विश्वसनीय होते हैं। अगर इनकी लव रिलेशनशिप सफल भी ना हो पाए तो भी ये पार्टनर के साथ एक मित्र और शुभ चिंतक के रूप में भी संबंध बनाए रखने का प्रयास करते हैं और हमेशा अपने दिल के करीब रखते हैं।
कभी भी अपने दिल में बात रखने के कारण कमिटमेंट को लेकर इनसे परेशानी आ सकती है। MARCH महीने में जन्म लेने वाले लोग काफ़ी बातूनी और हंसमुख होते हैं। इनके इसी स्वभाव के कारण लोगों में जल्दी घुल मिल जाते हैं और पार्टी की शान बन जाते हैं, लेकिन ज़्यादा बात करने के कारण कभी-कभी समस्याओं को भी बुलावा दे देते हैं। इन लोगों के काफ़ी दोस्त होते हैं। कई बार दोस्ती, प्यार, रिश्तों के चक्कर में अपने गोल भी भूल जाते हैं। इनको सजने संवरने का काफ़ी शौक होता है और अपना ध्यान और धन ज़्यादातर इन्हीं चीज़ों में व्यय करते हैं। आध्यात्म की तरफ इनका झुकाव ज़्यादा होता है और धार्मिक कार्यों में बढ़ चढ़कर हिस्सा लेते हैं। अनावश्यक सोच विचार के कारण ये ज़रूरी निर्णय लेने में पिछड़ जाते हैं और दुविधाओं में फंसे नजर आते हैं। मित्रता में ये आवश्यकता से अधिक समय खर्च कर बैठते हैं। MARCH में जन्मे लोग कभी-कभी ज़िंदगी में ऐसे बदलाव ले आते हैं जो रिश्तेदारों और दोस्तों के लिए बिल्कुल आश्चर्यचकित होता है। मन की बात और मनोभावों के संप्रेक्षण में आकर ये बहुत कमज़ोर होते हैं और इसी कारण कभी-कभी इनका नेचर दो तरफा हो जाता है। लोगों को ये तभी सही चीज़ें बताते हैं जब इनको लगता है कि यह समय सही है। इनके अंदर कोई भी गुप्त कला नहीं होती है। इन्हें लिखने, बोलने के साथ रेडियो और फिल्म में काम या निर्माण करने का शौक होता है। इनको जल्दी गुस्सा आ जाने के कारण कई बार अपने ही काम बिगाड़ लेते हैं। यह मेहनती काफ़ी होते हैं और अच्छा खासा धन भी कमाते हैं, लेकिन अपने ऊपर ज़्यादा खर्च करते हैं। इसके बाद अपने परिवार पर धन खर्च करना पसंद करते हैं। मन से कोमल होने के कारण MARCH महीने में जन्मे लोगों को नशा जैसे शराब, तंबाकू या धूम्रपान आदि से दूर रहना चाहिए, क्योंकि इनकी मित्र मंडली काफ़ी बड़ी होती है और उस मंडली में हर तरह के लोग होते हैं। इसीलिए ऐसी चीज़ों से इनको दूर रहना चाहिए, क्योंकि नशा आपका करियर बर्बाद कर सकता है और बहुत से लोगों की जिम्मेदारियां आपके ऊपर हैं। हमेशा लॉ एंड ऑर्डर की इज्जत करने वाला व्यक्ति अगर इस तरह की हरकत में पाया जाएगा तो नुकसान तो होता है। कड़ी मेहनत के बाद ही आपको हर चीज़ मिलती है और गलत चीज़ों में पड़ने के कारण आपको ज़्यादा नुकसान हो सकता है। इसीलिए MARCH महीने में जन्मे लोगों को ऐसी चीज़ों से दूर रहना चाहिए ताकि आपके साथ-साथ आपका परिवार भी खुश रह सके। MARCH महीने में जन्मे जातकों का लकी नंबर तीन, सात, नौ, लकी कलर ग्रीन, येलो और pink colour, lucky day Sunday, Monday और सैटरडे, लकी स्टोन एमेथिस्ट, जमुनिया रत्न होता है। MARCH महीने में जन्मे जातकों को सुझाव दिया जाता है कि पानी में शहद मिलाकर सूर्य देव को चढ़ाएं। दोस्तों, वीडियो को अपना कीमती समय देने के लिए धन्यवाद। आपको संबंधित जानकारी कैसी लगी कृपया कमेंट बॉक्स में अवश्य लिखिए और इसे शेयर अवश्य करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।